वन सभी प्यारे बच्चों का वार्म वेलकम करता हूँ। शुरू करेंगे आज की क्लास को 11 सितंबर की with the first editorial of the Hindu. Article लिखा गया है इकोनॉमिक थीम में और जीएसटी की बात करेगा इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स पे, लाइफ इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस, जो कि बहुत ज़रूरी है आम आदमी के लिए। ज़िंदगी भर की कमाई चली जाती है हेल्थ इंश्योरेंस अगर आपके पास ना हो और घर में कोई बड़ी बीमारी आ जाए तो। ऐसे इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स के ऊपर सरकार जीएसटी लगा रही है भर भर के 18% का। क्यों लगाया जा रहा है इस आर्टिकल में देखेंगे। शुरू करते हैं आर्टिकल को, इंटरेस्टिंग है। These are your questions. Again questions को क्लास के अंत में सॉल्व करना है, पूरे मन से करेंगे तो आपको 10 में से 10 नंबर मिलेंगे, ये आपका ऑब्जेक्टिव है। आइए लेक्चर को शुरू करें। ऑलराइट, Soothing Salvo. सैल्वो क्या होता है? अंग्रेजी में सैल्वो वर्ड के दो मीनिंग्स हैं। इसका मोटा मोटा मीनिंग होता है सैलाब, किसी भी चीज़ की बहुत बड़ी मात्रा में, बहुत बड़ी क्वांटिटी में किसी चीज़ का होना या आना। अब ये सैलाब दो ही चीज़ों का होगा, ऐसा नहीं है कोई पानी का सैलाब आ गया तो सैल्वो यूज़ कर लिया, नहीं नहीं, सैल्वो वर्ड सिर्फ दो चीज़ों के सैलाब के लिए यूज़ होता है। पहली चीज़ है गोलीबारी का सैलाब, अचानक से कोई बहुत सारी तोपें चलने लगे हैं, है ना, आपके ऊपर गोलियों की बौछार हो तो आप बोल सकते हैं ये दुश्मन का सैल्वो है, गोलियों की बौछार है। अब जब गोलियों की बौछार होगी तो उसको बैरेज और वॉली भी बोला जाता है, सैल्वो के सिनोनिम्स हैं। सैल्वो का दूसरा मीनिंग है अगर एक चीयर्स का बौछार आ जाए, जैसे आपकी फेवरेट टीम जीत गई, आप सब लोग तालियां बजाने लगे, है ना, हूटिंग करने लगे, ज़ोर ज़ोर से खुशी मनाने लगे, तो जब भी किसी चीज़ पे आप चीयर करते हैं और सैलाब आता है स्पेक्टेटर से, उसको भी अंग्रेजी में सैल्वो बोला जाता है। ठीक है, अब देखो सैलाब पानी का आता है तो उसके लिए अलग वर्ड्स हैं अपने पास, इनंडेशन, फ्लड्स, है ना, वो अलग वर्ड्स हैं। इन दोनों चीज़ों के साथ में सैल्वो वर्ड को आप कनेक्टेड रखें। थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग सकता है आपको, लेकिन दो तीन चार बार इस वर्ड को यूज़ होता हुआ देखोगे दिमाग में बैठ जाएगा। कह रहा है जी सैल्वो आया है बड़ा सूदिंग। सूदिंग यानी जो आपको सूद करे, आपको थोड़ा सा मलहम लगाए, आपको अच्छा लगे, है ना, सूदिंग। और सैल्वो है चीयर्स आई हैं बहुत सारी, बहुत सारी, समझ गए ना, एक जश्न का माहौल है, उसका सैल्वो सा निकल करके आया है। अब ये Soothing Salvo कहाँ से आया, क्यों आया, ये देखेंगे टाइटल पैराग्राफ से। कह रहा है the GST council has held out hope for some relief for insurance consumers.
कह रहे जो जीएसटी काउंसिल है, वो वाली काउंसिल, वो वाली कमेटी जो जीएसटी कितना लगेगा, कब लगेगा, किस पे कितना घटेगा, कितना बढ़ेगा, ये डिसाइड करती है। कह रहे ये जीएसटी काउंसिल है ना, इसने होल्ड आउट किया है परफेक्ट टेंस में। होल्ड आउट करना, किसी चीज़ को एक्सटेंड करना, दूसरे के सामने रखना, ऑफर करना। तो इस जीएसटी काउंसिल ने हमें ऑफर किया है कुछ आशा या कुछ होप, और किस चीज़ के लिए, थोड़े रिलीफ के लिए, थोड़ी राहत के लिए इंश्योरेंस कंज्यूमर्स का, जो ऐसे कंज्यूमर्स जो इंश्योरेंस को लेते हैं। तो जीएसटी काउंसिल ने इंश्योरेंस पे टैक्स तो कम नहीं किया, लेकिन टैक्स कम करने के आसार दे दिए हैं। हो सकता है अगली मीटिंग के अंदर टैक्स को हटा दिया जाए, लाइफ इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस आपका टैक्स फ्री हो जाए। तो एक आपको होप जो है ना, उसने एक्सटेंड की है, होल्ड आउट की है, ऑफर की है जीएसटी काउंसिल में। और यही चीज़ एक Soothing Salvo है, बड़ी ही मन को भाने वाली एक चीयर है, आपके अंदर से आने वाली खुशी है। समझ गए? चलो, अठारह परसेंट टैक्स काफ़ी होता है अगर आप साल की पचास हज़ार की इंश्योरेंस करवा के बैठे हो, लाइफ इंश्योरेंस या हेल्थ इंश्योरेंस, तो अठारह परसेंट आठ से दस हज़ार रुपये आपके टैक्स में जाते हैं, जो कि अब नहीं जाएंगे। चलिए, जीएसटी काउंसिल सब्जेक्ट है, हैज़ हेल्ड आउट इसकी वर्ब है, होल्ड आउट की थर्ड फॉर्म लगी हुई है, हैज़ के बाद में परफेक्ट टेंस बना हुआ है। ये जो सम रिलीफ है, या जिसको आप बोलते हैं छोटा सा रिलीफ, इसके लिए बहुत सारे वर्ड्स हैं हमारे पास, वन वर्ड्स। थोड़ी सी राहत, छोटी सी राहत, है ना। ऐसी राहत के लिए कौन-कौन से वर्ड्स आपको याद आ रहे हैं? देखो बहुत सारे हैं, पांच होंगे, छः होंगे, सात होंगे। एक बार दिमाग पे जोर डालो, मैंने कई बार करवाए हैं आपको, फिर मैं सारे आपके सामने लिख देता हूँ। चलो बीच बीच में एक क्लास वर्क देता हूँ आपको, ताकि आपका दिमाग जो है काम करता रहे। देखिए इसके लिए एक ईडियम होती है कोल्ड कंफर्ट, छोटी सी राहत, ठीक है। फिर एक दूसरी ईडियम होती है शॉट इन द आर्म, इसका मतलब होता है छोटी सी एनकरेजमेंट, राहत तो नहीं लेकिन एनकरेजमेंट, थोड़ा सा बढ़ावा आपको मिलता है ना, वो आपके लिए शॉट इन द आर्म होता है। तीसरा मीनिंग है इसके लिए रिप्रीव। एक और वर्ड है इसके लिए सॉलिस, जिसको लिखा जाता है सोलास, बोला जाता है सॉलिस। सॉलिस एक ऐसी राहत है जो आपको डिसअपॉइंटमेंट में आती है। आप हार गए, असफल हो गए, नाकामयाबी झेल ली आपने, फिर लास्ट में आप सोचते हो ना चलो अगली बार सही हो गया, इस बार जो होना था, ठीक है। तो आप जो वाली राहत एक फील करते हो अपने अंदर कि अगली बार मैं करके दिखाऊंगा, इस बार हो गया जो होना था, तो वो राहत कहलाती है अंग्रेजी में सॉलिस। थोड़ा थोड़ा अलग अलग मीनिंग्स है, डिफरेंस है इनमें, लेकिन सभी छोटी राहत के सिनोनिम्स हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आ जाओ इस आर्टिकल को शुरू करें एक समरी के साथ में। देखिए यूट्यूब पे तो अपनी क्लासेस आ ही रही हैं, इन क्लासेस के साथ में आपको अगर स्ट्रक्चर्ड वे में गाइडेंस चाहिए हो अपने एग्जाम्स के लिए तो डाउनलोड करें Y E T your English tutor app को। कमेंट सेक्शन में इसका लिंक मिलेगा। आपकी अपनी ऐप है, बहुत अफोर्डेबल प्राइसेस में क्वालिटी कंटेंट वाले कोर्सेज आपको मिल जाते हैं ऐप पे, जैसे राइटिंग का कोर्स, इस कोर्स में 60 से 70 घंटों में आपको English राइटिंग सिखाई जाती है। फिर आपको एसे लिखना हो, रिपोर्ट लिखना हो, आंसर लिखना हो, प्रेसी लिखना हो, ये सब इसमें बेसिक से कवर होता है। पचास हज़ार से भी ज़्यादा बच्चे इस कोर्स में एनरोल्ड हैं, फ़ायदा ले चुके हैं। इसी तरीके से आपको मिशन सिविल सर्विसेज कोर्स मिलेगा, जो कि राइटिंग कोर्स का ही बड़ा फॉर्म है। इसमें आपको सारे टॉपिक जो सिविल सर्विसेज के लिए ज़रूरी हैं राइटिंग के हिसाब से, जैसे answer writing, précis writing, C SAT, descriptive, ये सारे टॉपिक आपको 200 घंटे के इस कोर्स में अच्छे से तैयार करवाए जाते हैं। कोर्स पे भी कुछ कूपन चल रहे हैं, फ़ायदा ले लेना। बैंकिंग और एसएससी के कोर्स में फुल प्रैक्टिस सेट्स मिलेंगे आपको। प्रीलिम्स, मेंस के, क्लरिकल पीओ के एक एक साल के प्रैक्टिस कोर्स हैं। हर क्वेश्चन को आप प्रीवियस ईयर पेपर्स के साथ में तैयार कर सकते हैं। ऐप का लिंक कमेंट सेक्शन में है, कोई क्वेरी हो तो ये व्हाट्सएप नंबर है, इस नंबर पे आप टीम से जुड़े, उनसे कुछ पूछना हो तो पूछ पाएंगे। समरी ये है जी, हेल्थ इंश्योरेंस और लाइफ इंश्योरेंस बहुत ज़रूरी है। आपने ज़िंदगी भर कमाई करके, है ना, पूरा रिटायरमेंट कॉर्पस बनाया पचास लाख का, सारी ज़िंदगी मेहनत की, और आपको पता लगा घर में किसी को बड़ी बीमारी हो गई, उसमें चालीस लाख का खर्चा आ गया डॉक्टर का। जब अगर आपके पास पचास हज़ार पचास लाख होंगे तो आप अपने घर के मेंबर को मरता हुआ नहीं देखेंगे, आप या मैं कोई भी। तो आप क्या करेंगे, अपनी सारी ज़िंदगी की पूंजी उस आदमी पे लगा देंगे, चाहे वो चंगा हो या ना हो, आपके पैसे हो गए ख़त्म। और अगर आप कमाने वाले आदमी हैं और किसी एक्सीडेंट में आपकी डेथ हो गई, मेरी डेथ हो गई, किसी भी इंसान की, तो आपका पूरा घर जो है, सारी फैमिली बिखर जाएगी। तो इन चीज़ों के लिए हम लेते हैं लाइफ और हेल्थ इंश्योरेंस, और सरकार के ऊपर ही बोझ कम होता है। अगर किसी आदमी का परिवार सड़क पे आता है तो सरकार की जिम्मेदारी बनती है कल को उस आदमी को गरीबी से निकालना। तो लाइफ इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस लेकर के हम अपने परिवार और सरकार दोनों का ख्याल रखते हैं। तो ये इतने ज़रूरी प्रोडक्ट्स हैं, लाइफ इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस। सरकार ने इस पर क्या कर रखा है, अट्ठारह परसेंट का जीएसटी लगा रखा है। हमारा आर्टिकल कह रहा है कि ये किस मतलब का है जीएसटी। आदमी अपना भला करना चाहे, गरीबी से अपने को दूर रखना चाहे, उस पर भी आप अठारह परसेंट जीएसटी लगाओगे। आपको एक मज़े की बात बताता हूँ, अगर आप एक हेलीकॉप्टर किराए पे लें, हालांकि बहुत पैसा लगेगा उस पर, दो ढाई तीन लाख रुपया घंटा का कुछ खर्चा होता है हेलीकॉप्टर किराए पे लेने का, उससे कहीं जाने आने का। अगर आप हेलीकॉप्टर किराए पे लेते हैं तो जो भी खर्चा आप देंगे, जीएसटी पाँच परसेंट है। तो हमारा आर्टिकल कह रहा है कि बड़ी अजीब सी बात है, हेलीकॉप्टर किराए पे लोगे तो पाँच परसेंट जीएसटी, जो कि अमीर लोगों का काम है, और गरीब आदमी अगर अपना इंश्योरेंस करवाए उस पर आप अठारह परसेंट जीएसटी ले रहे हो। अब इसी चीज़ के ऊपर देश में बहुत हो हल्ला होने लगा है, बहुत शोरगुल मचने लगा है, और जीएसटी काउंसिल ने इस बार इस पे फैसला तो नहीं लिया, लेकिन एक अंदेशा दे दिया कि शायद अगली मीटिंग तक इस इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स के ऊपर जीएसटी को हटा दिया जाएगा। हमारा आर्टिकल कह रहा है कि हम तो एंटिसिपेट कर रहे हैं हट ही जाए, थोड़ी होप जो है कंज्यूमर को ज़रूर मिली। आज की टोन है एंटीसिपेटरी, जिसमें आप एंटिसिपेशन करते हैं, किसी चीज़ को अच्छी चीज़ के होने का एक्सपेक्ट करते हैं, है ना, आपके अंदर से अच्छी फीलिंग आती है, तो एंटीसिपेटरी टोन में लिखा हुआ आर्टिकल है। चलिए शुरू करें। Meeting for the second time after the 2024 general election results, the Goods and Service Tax GST Council on Monday September 9 2024 sought to calm some of the rising clamour against the 18% indirect tax levy on insurance premium payments. कह रहा है जी मीटिंग मिलते हुए दूसरी दफ़ा फॉर द सेकेंड टाइम, और कब? 2024 के आम चुनावों के जनरल इलेक्शन या लोकसभा चुनावों के रिजल्ट्स के बाद। कह रहे जी इस काम को करते हुए हुआ क्या? हुआ ये कि इस काम को करते हुए जो ये काउंसिल है जीएसटी काउंसिल, इसी सोमवार को 9 सितंबर को इसने सॉर्ट किया, कोशिश की, सीक किया। सीक की सेकंड फॉर्म है सॉर्ट, किसी काम को करने की कोशिश करना। और कोशिश थी कि काम कर दे, ये सूद कर दे या नरम कर दे, धीमा कर दे, कुछ एक सम ऑफ उठते हुए क्लैमर को, बढ़ते हुए शोरगुल को। क्लैमर क्या होता है? किसी चीज़ के खिलाफ हु अल्लाह। और ये शोरगुल कुल किसके खिलाफ था? ये क्लैमर था 18% के इनडायरेक्ट टैक्स लेवी पे। डायरेक्ट टैक्स मतलब इनकम टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स मतलब जीएसटी, वैट, है ना, ये सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं। तो 18% के जीएसटी की टैक्स की लेवी पे, लेवी होती है किसी चीज़ पे लगने वाला दंड या फाइन या टैक्स, और ये जो लगता था इंश्योरेंस प्रीमियम पेमेंट्स पे, जो भी हेल्थ और लाइफ इंश्योरेंस आपने करवाया है उसके हर साल के जाने वाले प्रीमियम के भुगतान पे। तो इस तरीके से जीएसटी काउंसिल ने सोमवार को इस गुस्से को पब्लिक के शांत करने के लिए कुछ कोशिश की इन्होंने कि 18% लेवी को हम कम करेंगे या हटा देंगे। और ये काम जब इन्होंने किया था तब ये दूसरी दफ़ा मिल रहे थे इस इलेक्शन के बाद, नहीं तो ये छः छः महीने नहीं मिलते। लेकिन जैसे इलेक्शन इस बार हुआ है, दो बार ये जीएसटी काउंसिल मिल चुकी है, अपनी मीटिंग कर चुकी है। जीएसटी काउंसिल की जो आपका सब्जेक्ट है सॉर्ट, इसकी वर्ब है, सीक की सेकंड फॉर्म हो गई सॉर्ट, किसी काम को करने की कोशिश करना, सीक, है ना। क्लैमर यानी शोरगुल, रकस, किसी चीज़ के खिलाफ हु अल्लाह, उसको बोलते हैं क्लैमर। टैक्स लेवी मतलब टैक्स का दंड जो भी लगाया जाता है इंश्योरेंस प्रीमियम्स पे। चलिए और आगे बढ़े, हर चीज़ क्लियर करते हुए चलो। कह रहा है a new group of ministers is being formed to urgently recommend tax changes for life and health insurance policies. कह रहा है एक नया जीओएम यानी ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स, बहुत सारे मिनिस्टर्स का एक ग्रुप होगा जो इस चीज़ पे विचार विमर्श करेगा, डेलिबरेट करेगा। कह रहा है एक नया जीओएम जो है उसको फॉर्म किया जा रहा है, ऐसी एक कमेटी को बनाया जा रहा है। और क्यों? ताकि वो अर्जेंटली यानी फटाफट से रेकमेंड कर सके टैक्स में बदलावों को लाइफ और हेल्थ इंश्योरेंस की पॉलिसीज़ पे।
और ये कैसे होगा? With an assurance the council would meet again in November to take a call its reports. ये सारा काम होगा इस अश्योरेंस के साथ में, इस भरोसे के साथ में कि ये काउंसिल फिर मिलेगी अगेन जो है इसी नवंबर में दो महीने बाद, ताकि वो टेक कर सके कॉल को, फाइनल डिसीजन को ले सके अपनी रिपोर्ट पे। तो इस तरीके से सरकार ने भरोसा दिलाया कि हमने जीओएम बना दिया है, ये मिनिस्टर दो महीने अपनी रिपोर्ट बनाएंगे, सोचेंगे, बात करेंगे और नवंबर के अंदर हम फिर मिलेंगे, काउंसिल वाले बैठेंगे और इस रिपोर्ट के आधार पे हम फाइनल डिसीजन लेंगे। चलिए जीओएम की वर्ब है इज बीइंग फॉर्म्ड, ग्रुप है तो ग्रुप सिंगुलर है, वर्ब सिंगुलर लगाई गई है इसलिए पैसिव वॉइस है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में, इज बीइंग प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। एक्टिव पैसिव का जरूर ध्यान रखा करो, सब्जेक्ट कौन क्या काम कर रहा है या सब्जेक्ट के ऊपर क्या काम हो रहा है। अगर आपको एक्टिव पैसिव नहीं आते हैं, आपको समझ ही नहीं आया मैंने अभी क्या बताया, तो अभी आप फिट नहीं है इस काम को करने के लिए जो मैं आपको करवा रहा हूँ, है ना। फिर तो वो हवा में पाँव मारने की बात है, जोर जोर से पाँव मारूंगा तो शायद उड़ने लगूंगा। तो आपके पंख आएंगे तभी आप उड़ोगे, जब ये चीज़ की अंडरस्टैंडिंग आएगी तभी आप इन चीज़ों को पढ़ पाओगे, ठीक है। तो ये ग्रामर जो बेसिक है आपके पंख की तरह काम करती है। काउंसिल की वर्ब है वुड मीट। कह रहा है जी this marks a notable shift from last month. कह रहा है ये पूरी जो घटना हुई ये मार्क करती है, निशान बनती है एक नोटेबल शिफ्ट का, एक नोट में आने वाले, ध्यान में आने वाले बदलाव का जो आया पिछले महीने से। एक बड़ा बदलाव आया जिसकी तरफ हमारा ध्यान जाए, ये पूरी घटना इस बदलाव को मार्क करती है। और कब आया पिछले महीने में, क्या बदलाव आया पिछले महीने से? When finance minister Nirmala Sitharaman had staunchly defended the levy in the parliament. कह रहे जब हमारी फाइनेंस मिनिस्टर मिस सीतारमन ने स्टॉन्च तरीके से, दृढ़ता से, सख्ती से, मजबूती से डिफेंड किया था, बचाव किया था जीएसटी की लेवी का हमारी पार्लियामेंट में। तो पिछले महीने मैडम ने बोला कि जीएसटी लगेगा, जरूर लगाएंगे, लाइफ इंश्योरेंस पे, हेल्थ इंश्योरेंस पे लगना चाहिए। और इस महीने क्या बोल रही है? हाँ हाँ हम सोचेंगे सोचेंगे, अभी एक रिपोर्ट बनाएंगे फिर उसके हिसाब से देखेंगे। तो एक बड़ा बदलाव आया निर्मला सीतारमन जी की टोन में। और ये कैसे हुआ? Noting that states earn a large chunk of these revenues. जब इन्होंने पार्लियामेंट में ये बोला कि जीएसटी लगना चाहिए, तब ये नोट करते हुए बोला था कि राज्य जो हैं वो भी अर्न करते हैं एक बहुत बड़े चंक को या हिस्से को जीएसटी के रेवेन्यू का जो इंश्योरेंस पॉलिसी पे लगता है। And member of parliament who took on the centre on the matter must flag it with states ministers. और कह रहे जो एमपी हैं जिन्होंने टेक ऑन किया या हमला किया आड़े हाथों लिया, टेक ऑन करना, किसी को आड़े हाथों लेना। सेंटर को, सीतारमन जी की मिनिस्ट्री को इस पूरे मामले पे, ऑन द मैटर पे उन लोगों को फ्लैग करना चाहिए या ध्यान में लाना चाहिए इस पूरे मामले को, इट को स्टेट के मिनिस्टर्स के साथ में, राज्यों के नेताओं के साथ में। और क्यों? As they were a party to council decisions, क्योंकि स्टेट के मिनिस्टर भी एक पार्टी हैं, एक स्टेक होल्डर हैं, एक हिस्सा है काउंसिल के डिसीजंस का, फैसलों का। तो उन्होंने यही बोला था जीएसटी लगना चाहिए और बिल्कुल लगना चाहिए। और जो एमपी कह रहे हैं नहीं लगना चाहिए, जो शोर मचा रहे हैं, सबसे पहले वो एमपी अपने अपने स्टेट के मिनिस्टर्स के पास जाएं और पहले उनको ये बात बताएं कि नहीं लगना चाहिए, क्योंकि वही मिनिस्टर मिल करके काउंसिल को बनाते हैं और काउंसिल वही फैसला लेती है जो ये मिनिस्टर्स लेते हैं। तो जो पैसा कमा रहा है उसको पूछो, हम तो फाइनल डिसीजन देने वाले हैं। ऐसा बोल करके इन्होंने पार्लियामेंट में जीएसटी पे डिफेंड किया था, है ना, इस पूरे मामले को। मीनिंग पूरा अच्छे से समझ में आया? चलो, दिस की वर्ब है मार्क्स, सीतारमन जी की वर्ब है हैड डिफेंडेड स्टॉन्चली, यानी बहुत फर्मली, बहुत स्ट्रिक्टली। किसी चीज़ को जब दृढ़ता से, रेजोल्यूशन से, डिटर्मिनेशन से करते हैं तो स्टॉन्च तरीके से करते हैं। अगर आप स्टॉन्च सपोर्टर हैं किसी पार्टी के तो आप अंधभक्त हैं उस पार्टी के। अगर आप स्टॉन्च क्रिटिक हैं तो आप एक अंधे क्रिटिक हैं, आपको सिर्फ आलोचना करना आता है। तो ऐसे स्टॉन्च वर्ड को याद रखना है ना। चलो, अगर आप जोड़ सको तो रवीश कुमार जो है स्टॉन्च क्रिटिक है रूलिंग बीजेपी के, है ना, और अर्नब गोस्वामी जो और उनकी पूरी फौज है वो स्टॉन्च सपोर्टर हैं। तो ये स्टॉन्च वर्ड आप पार्लियामेंट इस तरीके से कनेक्ट कर, मैं इसी तरीके से लोगों से कनेक्ट कर लेता हूँ, वर्ड तो हमेशा दिमाग में रहता है। स्टेट्स की वो है अन, एमपी यानी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स, इसकी वो है मस्ट फ्लैग। किसी मामले को फ्लैग करते हैं तो उसको सबके ध्यान में लाते हैं। ये एमपी के लिए हु आया है, हु की वो है took on. When you take on somebody, आप उसको चैलेंज करते हो या आप उसको आड़े हाथों लेते हो। कह रहा है जी it must be noted that a reconsideration of GST levies on insurance had come up at least three times under the council's aegis. कह रहा है ये बात भी नोट की जानी चाहिए कि एक पुनर्विचार का जो काम है, रिकंसिडरेशन का काम है, जो है जीएसटी के दंड का या लेवी का इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स पे। ये जो है ना रिकंसिडरेशन, ये कम अप हो चुकी है, इंट्रोड्यूस हो चुकी है, आ चुकी है कम से कम तीन दफ़ा, एटलीस्ट थ्री टाइम्स। और कब? काउंसिल की एजीज के अंदर, काउंसिल की छत्र छाया के अंदर। एजीज क्या होती है? छत्र छाया समझते हो ना, आप ऊपर बैठे हो, आपके नीचे बहुत लोग हैं, वो आप उनका डिसीजन लोगे तो वो आप सब लोग आपकी एजीज के अंदर हैं। तो ये बात भी नोट करना कि ये पहला मामला नहीं है, तीन बार इस काउंसिल के सामने जीएसटी कम करने का मामला आ चुका है। और कह रहा है ये कब हुआ था? ये सारा मामला स्टार्ट हुआ था एक ईयर एंड हाफ से या डेढ़ साल से, जब से 2017 में जीएसटी का लॉन्च हुआ था। कह रहे लेकिन but the status quo was preferred each time, यथास्थिति को, स्टेटस को को, सिचुएशन एज इट इज़ को प्रेफर किया गया था हर दफ़ा। तो हर दफ़ा यही सोचा गया कि जो चल रहा है चलन दो, है ना, लगता है टैक्स लगन दो। तो इस स्टेटस को को हमेशा बना के रखा गया। तीन बार इस मामले को काउंसिल में उठाया गया तब भी। चलो, इट की वर्ब है मस्ट बी नोटेड, नोट करेंगे पैसिव वॉइस में। रिकंसीडरेशन की वर्ब है had come up. Status quo यानी यथास्थिति, जो जैसा है वो वैसा सी, चंगा सी। स्टेटस को की वर्ब है was preferred, again passive voice में। कम अप होना, किसी चीज़ का इंट्रोड्यूस होना, उभर करके इमर्ज होके आना। एक और हाफ, आप ये हाफ देख रहे हैं, आ, हाफ से पहले, क्वार्टर से पहले हमेशा अ का इस्तेमाल करें, है ना। A year and a half, a year and a quarter, है ना। अ क्वार्टर लिखें, अ हाफ लिखें, इस अ का इस्तेमाल ज़रूर होता है। ये थ्री टाइम से आगे द लगना चाहिए था, जैसा मैंने आपको अभी ऊपर बताया, एक दफ़ा, दो दफ़ा, तीन दफ़ा, लेकिन एटलीस्ट नाम का डिटर्मिनर ऑलरेडी आ चुका है, तो इस डिटर्मिनर के वजह से आप दूसरे डिटर्मिनर द का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, ठीक है ना। एटलीस्ट जो है एक डिटर्मिनर है। डिटर्मिनर क्या होता है? एक एडजेक्टिव ही होता है, लेकिन क्वांटिटी बता देता है वो कौन सी चीज़ कितनी मात्रा में है। तो एटलीस्ट मतलब कम से कम, तो कम से कम एक क्वांटिटी बताने वाला डिटर्मिनर है। अंग्रेजी में दो डिटर्मिनर, आर्टिकल्स भी डिटर्मिनर्स होते हैं, कभी भी साथ में नहीं मिलेंगे। चलिए थोड़ा टेक्निकल हो गया यहाँ पे, जिन बच्चों को समझ नहीं आया होगा कोई बात नहीं, लोड मत लेना, कभी डिटर्मिनर्स करवाएंगे आपको संडे की क्लास में, पाँच मिनट का कॉन्सेप्ट है। कह रहा है जी what is plausibly different this time around is that the government's own have echoed the sentiment. कह रहा है जी जो चीज़ प्लॉसिबली डिफरेंट है, प्लॉसिबली यानी पॉसिबली, डिफरेंट यानी अलग, जो चीज़ संभावित तौर पे अलग है इस time, this time around, this time around मतलब इस दफ़ा, दिस टाइम को हम दिस टाइम अराउंड लिखते हैं, है ना, ये एक फ्रेज अंग्रेजी में दिस टाइम अराउंड। कह रहा है वो चीज़ है दैट वो ये कि सरकार के खुद के लोग ही, गवर्नमेंट्स ऑन, उन्होंने ही एको कर दिया है, सपोर्ट कर दिया है, दोहरा दिया है इसी सेंटिमेंट को। अब बाहर के लोग नहीं कह रहे, सरकार के खुद के अंदर के आदमी कह रहे हैं कि ये जीएसटी क्यों लगा रखा है भाई हेल्थ इंश्योरेंस पे, ये तो हटाओ। तो ये चीज़ इस बार जो थोड़ी सी डिफरेंट है, सरकार को थोड़ा प्रेशर में ला रही है। व्हाट की वर्ब है इस, इस पूरे क्लोज की वर्ब है इस। जो चीज़ इस बार डिफरेंट है, what is possibly different this time around, वो चीज़ है इज दैट ये बात। गवर्नमेंट्स ऑन यानी सरकार के खुद के, वर्ब इसकी हैव एकोड, एको करना यानी किसी चीज़ की गूंज करना। जैसे आपने किसी पहाड़ से ज़ोर से आवाज़ लगाई तो पहाड़ों में आवाज़ गूंजती है ना, वो एको करती है। तो अगर आप किसी की बात को दोहरा दें, उसने बोला ऐसा होना चाहिए, आपने बोला हाँ जी हाँ जी ऐसा होना चाहिए, तो आप उसकी बात को एको ही कर रहे हैं, दोहरा रहे हैं या उसकी बात को सपोर्ट कर रहे हैं। तो सरकार के खुद के लोगों ने ही दोहरा करके सपोर्ट कर दिया पब्लिक के सेंटिमेंट को। कह रहे हैं while Union Minister Gadkari has averred that the GST levy on life insurance premium is tantamount to taxing the uncertainties of life. कह रहे हैं जहां यूनियन मिनिस्टर गडकरी जो हैं वो ऐसा अवर कर चुके हैं, A V E R, aver करना सख्ती से कहना, असर्ट करना, क्लेम करना, दावा करना। तो गडकरी साहब इस चीज़ को सख्ती से कह चुके हैं कि जीएसटी का दंड जो है, टैक्स जो है लाइफ इंश्योरेंस के प्रीमियम पे, वो टेंटामाउंट है, वो इक्विवेलेंट है, वो इक्वल है, बराबर है टैक्स लगाने के, टैक्स करने के अनिश्चितताओं को, अनसर्टेनिटीज़ को लाइफ की। अगर आप लाइफ इंश्योरेंस पे जीएसटी लगा रहे हैं तो मतलब आप ये समझ लो आम आदमी के इमोशन के साथ आप खेल रहे हैं। एक तो उसकी जान जाएगी और जान को जाने का जो फाइनेंशियल जोखिम है उसको बचाने के लिए जो इंश्योरेंस लिया उसके भी आपने मजे ले लिए, अठारह परसेंट टैक्स काट लिया। तो कह रहे हैं जहां गडकरी साहब ने इस बात को कहा, वहीं the BJP's now critical allies such as Telugu Desam Party और TDP and JSP Janasena Party have also sought a roll back of the levies on health and life insurance. कह रहे हैं वहीं पे बीजेपी के अब क्रिटिकल जो अलाइज हैं, जो बहुत ज़रूरी दोस्त हैं, जिनसे सरकार बनी है एनडीए की, जैसे कि टीडीपी और जेएसपी, इन्होंने भी सीक किया है, सॉर्ट किया है पैसिव वॉइस में एक रोल बैक को, एक विड्रॉल को, विड्रॉल यानी किसी चीज़ को वापस खींचना, रोल बैक करना, तो वापस खींचने को, उन लेवीज़ को, उन टैक्सेस को जो हेल्थ और लाइफ इंश्योरेंस पे लगता है। तो सभी लोग बीजेपी के एनडीए के अंदर से ही बोल रहे हैं कि हटाओ इसको, इंश्योरेंस को, इसलिए एनडीए की सरकार प्रेशर में आकर के ऐसे काम कर रही है। कहने का मतलब ये यूनियन मिनिस्टर गडकरी की वो है हैज़ एवर, एवर करना किसी चीज़ को दृढ़ता से, सख्ती से कहना, has plus V three passive voice लगा, परफेक्ट टेंस लगा हुआ एक्टिव में। जीएसटी लेवी की वर्ब है is, equivalent to, tantamount to, equal to, किसी चीज़ का दूसरी चीज़ के बराबर होना। बीजेपीज अलाइज की वर्ब है हैव सॉट, जब आप किसी चीज़ को सीक करते हैं, उसकी मांग करते हैं, तो सीक वर्ब को ही हैव के बाद में वी थ्री में लगाया गया है। रोल बैक मैंने आपको बताया किसी चीज़ का विड्रॉल, अगर आपने किसी चीज़ को इंट्रोड्यूस किया, लॉन्च किया, तो रोल आउट किया।
अगर लॉन्च करके कैंसिल कर दिया तो रोल बैक किया, और आगे से आगे कंटिन्यू कर दिया तो रोल ओवर कर दिया। तो 2017 में इंश्योरेंस पे रोल आउट किया गया था जीएसटी को। 2024 में इंश्योरेंस पे जीएसटी को रोल बैक किया जा सकता है, और अगर इंश्योरेंस पे जीएसटी रोल बैक नहीं हुआ तो आगे ये रोल ओवर हो जाएगा, आगे से आगे 26, 25, 27, 28 तक कंटिन्यू रहेगा। तो ऐसे इसको आप याद रख सकते हैं। तीनों ईडियम रोल से बनती हैं, फ्रेजल वर्ब्स ध्यान रखना। Perhaps not unrelated is the government's post poll decision to desist from tom tomming GST's buoyant monthly collections. कह रहा जी शायद अनरिलेटेड नहीं है, असंबंधित नहीं है सरकार का पोस्ट पोल डिसीजन, सरकार का इलेक्शन के बाद का फैसला। और किस चीज़ का? डेजिस्ट फ्रॉम करने का, रिफ्रेन फ्रॉम करने का, परहेज करने का, अपनी पीठ थपथपाने से, टॉम टॉम करने से। टॉम टॉम एक ड्रम सेट होता है जिसको आप बजाते हैं, ड्रमर देखे होंगे ना आपने कॉलेज में या किसी बैंड वैंड में, तो ढोल बजाना बोल सकते हैं आप, टॉम टॉमिंग करना। तो कह रहे जी जहाँ सरकार ने जो डिसीजन लिया था कि वो परहेज करेगी ढोल बजाने से, टॉम टॉमिंग करने से, जीएसटी के बॉयंट मंथली कलेक्शन को, जीएसटी की हर महीने होने वाली जिंदा दिल कलेक्शन को, बॉयंट लाइवली, इस साल एक लाख करोड़, इस महीने एक लाख करोड़, अगले महीने सवा लाख करोड़। तो सरकार का ये जो फैसला है ना, शायद ये भी अनरिलेटेड नहीं है। और क्यों? Perceived by many as a celebration of high levies on consumers, क्योंकि ये सरकार का जो टॉम टॉमिंग था, ढोल नगाड़ा था हर महीने बजाने का, ये परसीव किया जाता था, समझा जाता था या अनुभव किया जाता था काफ़ी लोगों के द्वारा, आम आम इंसानों के द्वारा, एक जश्न के तौर पे जो है मोटे मोटे टैक्सेस का कंज्यूमर के ऊपर। तो अगर न्यूज़ आए इस महीने जीएसटी इतना बढ़ गया, सरकार को इतना खजाना मिला, तो आम आदमी खुश नहीं होता, उसको गुस्सा आता है अंदर से, उसके दांत पीसने लगता है वो, है ना। जिन लोगों को फ़र्क पड़ता है, आम आदमी समझ गए ना, मिडिल क्लास, तो उसका खून गर्म होता है कि मेरा ही पैसा तो ले रहे हो तुम, फिर ये न्यूज़ क्यों दिखाते हो रोज़, है ना, आप खुशी से अपनी अपनी पीठ थपथपा के कि इतना कलेक्शन हुआ। तो ये टॉम टॉमिंग जो है, ये जो ढोल नगाड़े हैं सरकार ने बजाने बंद कर दिए। सरकार बोलती है हम बताएंगे ही नहीं अब जीएसटी कितना कलेक्ट हुआ। तो ये डिसीजन जो है is not perhaps unrelated, शायद इस चीज़ से अनरिलेटेड नहीं है, जुड़ा हुआ है। डेजिस्ट फ्रॉम करना, रजिस्ट फ्रॉम करना, एब्सटेन फ्रॉम करना, रिफ्रेन फ्रॉम करना, किसी चीज़ से परहेज करना। बॉयंट यानी जिंदा दिल, लाइवली, हर महीने बढ़ता जा रहा है जिंदा दिली के साथ में जीएसटी का टैक्स कलेक्शन, तो बॉयंट है। परसीव्ड यानी जो परसीव किया गया हो, सोचा समझा गया हो या अनुभव किया गया हो।
कह रहा है जी GST revenues just from health insurance premium rose over 54% between 21-22 and 23-24। कह रहा है जीएसटी के रेवेन्यू जो हैं सिर्फ हेल्थ इंश्योरेंस के प्रीमियम से वही रोज कर गए, बढ़ गए चौवन टका से ज़्यादा, 21 से 22 और 23-24 के बीच में, दो सालों के अंदर। और कैसे? Yielding 8,260 crore rupees last year, yield करते हुए, उपज करते हुए, उगाते हुए या बनाते हुए सरकार के लिए इतने सारे रुपयों को लास्ट, लास्ट ईयर जो है पिछले पिछले साल। समझ गए? चलिए, रेवेन्यूज़ की वर्ब है रोज, ये बिटवीन एंड आपको पता होगा रेंज बताने के लिए यूज़ होता है, बिटवीन 21-22 एंड 23-24, तो ये दोनों साथ चलते हैं हमेशा, बिटवीन और एंड, जब भी रेंज बताई जाए। अगर दूसरा तरीके से लिखना है तो बिटवीन एंड को फ्रॉम टू भी लिख सकते हैं, मिक्स मत करना, बिटवीन के साथ में टू मत लगाना, फ्रॉम के साथ में एंड मत लगाना, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं लेकिन काम एक ही करती हैं, रेंज बताती हैं। चलिए कॉन्सेप्ट है ग्रामर का, फटाफट करवा देते हैं आपको। ये जो वर्ब आप देख रहे हो रोज़, ये वो रोज़ गुलाब वाला रोज़ नहीं है, ये वर्ब है राइज से बनी हुई वर्ब की second form. Rise, rose, risen, इन तीनों का मतलब होता है किसी चीज़ का ऊपर चढ़ना या बढ़ना अपने आप से। जैसे टेम्परेचर बढ़ गया तो टेम्परेचर्स हैव रीजन, किसी ने बढ़ाया क्या? अपने आप बढ़ाया ना, गर्मी ने बढ़ाया ऑफ कोर्स, लेकिन आपने या मैंने तो नहीं बढ़ाया, सरकार ने तो नहीं बढ़ाया। तो जब भी कोई चीज़ अपने आप बढ़ती है तो उसको आप राइज वर्ब से बताते हैं, second form rose, third form risen. लेकिन ध्यान क्या करना है, राइज रोज रीजन को रेज रेज्ड रेज्ड इन दोनों तीनों वर्ब से कंफ्यूज नहीं करना है। ये तीनों V one V two V three बताती हैं ऊपर उठा देने को या बढ़ा देने को। अगर आपकी सैलरी बढ़ गई दस परसेंट तो your salary rose by ten percent. अगर आपकी सैलरी बढ़ा दी गई टेन परसेंट तो your salary was raised by ten percent. कोई बढ़ाएगा उठाएगा तो रेज वर्ब, अपने आप से बढ़ेगी उठेगी तो राइज वर्ब। बड़ा देसी भाषा में कॉन्सेप्ट मैंने आपको समझा दिया। बाकी इसके और भी चीज़ें हैं, जैसे इसमें आप ऑब्जेक्ट देख सकते हैं। जब राइज वर्ब होगी तो उसमें कोई ऑब्जेक्ट नहीं होगा क्योंकि चीज़ खुद ही उठ रही है। रेज में जिसको उठाया जा रहा है वो ऑब्जेक्ट भी होगा, तो टेक्निकली भी जा सकते हो अगर देखना चाहो। सिंस द गवर्नमेंट, अब राइज या रेज में से सही वर्ब यूज़ करनी है, fuel prices, inflation has rise या raise by five percent in a single month. जब से सरकार ने बढ़ाया फ्यूल के प्राइसेस को, पेट्रोल डीजल के दाम को, इन्फ्लेशन बढ़ गया है इतने परसेंट से एक महीने के अंदर। क्लास वर्क है, मेरा मुंह मत देखो, सही वर्ब को सही ब्लैंक के अंदर रखने की कोशिश करो। फॉर्म भी सही लगाना, ऐसा नहीं है राइज वर्ब आएगी तो राइज ही लिख दूं, सही वर्ब लगाना। अगर राइज की सेकंड फॉर्म आएगी, थर्ड फॉर्म आएगी, जो भी आएगी उसको लगाओ।
देखो इन्फ्लेशन जब से गवर्नमेंट ने बढ़ाया है फ्यूल के प्राइसेस को, बढ़ा देने के लिए वर्ब यूज होगी rise, raise, second form use होगी क्योंकि पास्ट में हुआ है काम। तो since the government raised, raised fuel prices, inflation बढ़ गया है पाँच परसेंट से। इन्फ्लेशन बढ़ गया है यानी हैज, हैज वी थ्री लगा रहा हूँ राइज की रीजन, ठीक है ना। तो इस तरीके से सही वर्ड को सही वर्ब को सही जगह यूज करना है। अपना आंसर अभी कमेंट्स में डाल दो जो आपने सोचा था, ताकि मुझे भी पता लग जाए कितने बच्चे कॉन्सेप्ट को सही से हैंडल कर रहे हैं। Premium premia, addendum addenda, bacterium bacteria, podium podia, stadium stadia, याद है ना, डाटम डेटा। तो ये सिंगुलर जो है वो यू एम लगा के बनते हैं। प्रीमियम यानी एक प्रीमियम, प्रीमिया मतलब कई सारे प्रीमियम्स। तो वो सारे नाउन्स अंग्रेजी में जिनके पीछे यू एम आता है, जब वो सिंगुलर से प्लूरल बनाए जाएं तो यू एम को निकाल के जो है ए का इस्तेमाल कर दिया जाता है। जैसे बैक्टीरियम, अगर खाली एक हो तो बैक्टीरियम, और बहुत सारे हों तो बैक्टीरिया। तो याद रखना ये प्रीमियम प्रीमियम वाला ही वर्ड है जो आपने सीखा हुआ है। कह रहा है जी one hopes that any reduction in the GST on health covers considered by the council is not selective और लिमिटेड। कह रहा है अब कोई भी आदमी ये भी होप करता है, ये आशा भी करता है कि जो रिडक्शन आएगा जीएसटी पे हेल्थ कवर्स के अंदर, जो कंसीडर्ड होगा काउंसिल के द्वारा, जिसको कंसीडर किया जा रहा है, जिसके बारे में सोचा जा रहा है जीएसटी काउंसिल में, कह रहा है हम ये होप करते हैं कि ये रिडक्शन या कमी सिलेक्टिव या लिमिटेड ना हो, ये किसी तरफ सीमित ना हो और किसी को सिलेक्टिव ना करे। इस कंपनी के इंश्योरेंस पर टैक्स नहीं लगेगा, इस पर लगेगा, है ना, ऐसा कुछ ना हो। और कैसे, for instance to group policy और सीनियर सिटीजन्स और with a cap on the cover. कह रहे एग्जाम्पल के लिए ये मिल जाएगा ग्रुप पॉलिसी पे और सीनियर सिटीजन्स की पॉलिसी पे, और या फिर इसमें कैप लगा हो, एक मैक्सिमम लिमिट हो कवर पे, है ना। तो इस तरह के काम आपको नहीं करने हैं, सबके लिए कम करना, सबके लिए हटाना हटाना, तो ऐसे एक आधे का कोई पकड़ के कम मत करना। कह रहा है and it is ensured that they translate into real cuts in premium payments. और कह रहा है ये भी इंश्योर किया जाए कि ये सारे कट्स, ये सारे जो रिडक्शन है, ये ट्रांसलेट इनटू हो, कन्वर्ट इनटू हो, टर्न इनटू हो, सच में कट के अंदर, सच में एक रिडक्शन के अंदर, कमी के अंदर प्रीमिया की पेमेंट में। तो मान लीजिए जीएसटी कम हो गया तो कंपनियां बड़ी चालू होती हैं, होशियार होती हैं, वो अपना प्रीमियम बढ़ा देती हैं। मान लीजिए पहले बीस परसेंट जी एस टी था, प्रीमियम सौ रुपये था, कंपनी सौ रुपये और एक सौ बीस रुपये आपसे लेके आपका हेल्थ इंश्योरेंस कर देती थी। अब मान लीजिए प्रीमियम हो गया जीरो, तो कंपनी एक सौ बीस में ना बेचने लगे अपना प्रोडक्ट, तो आपको तो आज भी एक सौ बीस में मिल रहा है, टैक्स कम हो गया, बाकी पैसा कंपनी खा गई। तो ये चीज़ भी हमें ध्यान रखना है कि ये सारे कट जो हैं जबरन इन कंपनियों को ट्रांसलेट करवाए जाएं कि हमारे प्रीमियम वास्तव में कम हो। तो ये चीज़ हमें चेक रखनी है।
वन की वर्ब है होप्स, एक इंडेफिनिट प्रोनाउन है वन। वन का मतलब होता है कोई भी इंसान, कोई भी आदमी, कोई भी औरत ऐसा होप करेगा। रिडक्शन की वर्ब है इस। कैप का मतलब होता है मैक्सिमम लिमिट। कह रहे जी after the COVID nineteen pandemic while awareness levels about health cover needs have risen, hospitalization insurance cover cost have spiked even faster. कह रहे जी कोविड पैंडमिक के बाद में जहां जागरूकता का जो लेवल है, अवेयरनेस के लेवल है, हेल्थ इंश्योरेंस के कवर की नीड को लेकर के वो बढ़ गए हैं, राइज कर गए हैं, हैव रीजन। राइज मतलब खुद से बढ़ना, राइज रोज रीजन। तो जहां कोविड के बाद में सबको अकल आ गई है कि हेल्थ इंश्योरेंस क्यों ज़रूरी है, सबको पता लग गया है, वहीं हॉस्पिटलाइजेशन और इंश्योरेंस जो है इनके जो कवर की कॉस्ट है वो भी स्पाइक कर गई है और बहुत तेज़ी से, बहुत फास्टर। कंपनियां भी समझ गई हैं कि सबको इंश्योरेंस चाहिए तो इसके दाम ही बढ़ा दो, है ना। तो लोगों ने इंश्योरेंस लेना शुरू किया और इंश्योरेंस के दाम पिछले चार सालों में हंड्रेड परसेंट डबल हो चुके हैं। चलिए अवेयरनेस की वर्ब है have risen, hospitalisation insurance cover की वर्ब है हैव स्पाइक्ड, स्पाइक करना, अचानक से तेज़ी से किसी चीज़ का बढ़ना। Given India's inadequate public health systems, a serious disease or malaise affecting a singular family member can push an average household into poverty. कह रहा जी देखते हुए गिवन भारत के इनएडिक्वेट पब्लिक हेल्थ सिस्टम को, पब्लिक हेल्थ यानी सरकारी हेल्थ, पब्लिक यानी सरकार, तो सरकारी हेल्थ का जो सिस्टम है वो इनएडिक्वेट है। सरकार में हॉस्पिटल नहीं है, ढंग के डॉक्टर नहीं है, ठीक से बात नहीं करते, ढंग की दवाई नहीं देते, लाइनें लगती हैं लंबी। कह रहा है जी इस दुर्दशा को देखते हुए हमारे सरकारी अस्पतालों की, कह रहा है कोई भी खतरनाक बीमारी, सीरियस डिजीज़ या कोई परेशानी हो, मैलेज हो, कह रहा है जी ये जो चीज़ है ना, जो एफ्लिक्ट कर दे, जो चोट मारे, जो परेशान कर दे, एफ्लिक्ट कर दे एक सिंगल फैमिली मेम्बर को, कह रहा है ये ऐसी बीमारी जो है ना, ये क्या कर सकती है, ये पुश कर सकती है, धकेल सकती है एवरेज हाउस होल्ड को, किसी भी आम परिवार को पॉवर्टी में। तो सरकारी अस्पताल में इलाज नहीं और प्राइवेट में आपके पास पैसे नहीं, और जो पैसा था वो सारा लग गया। आप अच्छे चंगे ठीक ठाक कमा के बैठे थे, अब लोगों से मांग करके आपको काम चलाना पड़ रहा है। तो ये चीज़ भी सरकार को ध्यान रखनी है। सीरियस डिजीज़ और मैलेज की वर्ब है कैन पुश। चलिए कह रहा है जी for life covers the council can take या could take a more nuanced approach by extending most relief to pure term insurance policies. कह रहा है अगर लाइफ कवर्स की बात करें, जीवन बीमा की बात करें, तो काउंसिल जो है जीएसटी की वो ले सकती है एक ज़्यादा बारीक अप्रोच, न्यूआंस्ड अप्रोच। न्यूआंस मतलब जब आप बारीकी में अंदर घुस जाते हो, डीप चले जाते हो, तो एक डीप अप्रोच ले सकती है एक्सटेंड करके या दे करके ज़्यादातर रिलीफ को या राहत को प्योर टर्म इंश्योरेंस पॉलिसीज़ को। ठीक है ना, टर्म इंश्योरेंस पॉलिसी आपको पता होगा, नहीं पता तो सर्च कर लेना, जिसमें आप पैसा देते हो और वापस कुछ नहीं मिलता, साल में बीस तीस हज़ार रुपये दे करके आपको पचास लाख एक करोड़ का लाइफ इंश्योरेंस मिल जाता है ना, वो पैसा नहीं मिलेगा। तो लाइफ कवर्स के अंदर, पॉलिसीज़ के अंदर ये काम जीएसटी काउंसिल कर सकती है कि जो टर्म इंश्योरेंस है उसी के ऊपर जीएसटी फ्री कर दे। और ये कौन से इंश्योरेंस है? That help families tide over shocks, जो हेल्प करते हैं टर्म इंश्योरेंस पूरे परिवारों को कि वो टाइड ओवर कर सकें, गुजारा कर सकें शॉक्स के टाइम, परिवार में कोई बड़ा झटका लगने के टाइम, किसी की मौत होने के वक्त। और करें ये काम किसके बजाय होगा? Rather than to myriad market link investment products offered by the industry in the guise of insurance. बजाय ये देने के उन अलग अलग भांत भांत के या मीरियड मार्केट से जुड़े हुए इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट्स पे जो ऑफर किए जाते हैं इंश्योरेंस इंडस्ट्री के द्वारा गाइज में या भेस में इंश्योरेंस के। यूलिप प्लान कर लो, जीवन बीमा, जीवन आनंद, छः हज़ार दो, जिंदगी के बाद भी बाद में इतना पैसा मिलेगा, सब आपका नुकसान करती हैं कंपनियां। कभी भी जीवन में इंश्योरेंस वो वाला मत करवाओ जिसमें आपको पैसा वापस मिले, मार्केट लिंक्ड हो, वो आपको जो है उससे अच्छा तो एफडी कर लो और एक टर्म इंश्योरेंस करवा लो, ज़्यादा सस्ता पड़ेगा आपको। तो कह रहा है जी इन पे मत देना कुछ भी, ये जो उल्टी सीधी कंपनियां चलाती हैं स्कीमें लोगों को फंसाने की, इस पे मत दो। लेकिन प्योर लाइफ इंश्योरेंस जो करवाते हैं आप, उस पर ज़रूर आपको इंश्योरेंस जो है जीएसटी का फ़ायदा देना है। काउंसिल की वो है could take, nuance का मतलब होता है बारीक, प्योर टर्म इंश्योरेंस पॉलिसीज़ के लिए आया that, वो है इसकी हेल्प। टाइड ओवर करना यानी गुजारा करना, टाइड मतलब तूफान, ओवर यानी ख़त्म हो जाए। जब तूफान आया है और आप छिप जाते हैं, गुजारा करते हैं तूफान के निकल जाने का, उसको अंग्रेजी में बोलते हैं टाइड ओवर करना। घर में किसी की मौत हो गई, वो कमाने वाला आदमी था, है ना, कुछ इनकम नहीं है, तो इंश्योरेंस पॉलिसी से पचास लाख आ गए, आपने उस पचास लाख से जब तक बच्चे बड़े नहीं हो गए उनकी एजुकेशन करवा दी और है ना गुजारा सा कर लिया। तो ऐसे ये टाइड ओवर नाम की फ्रेजल वर्ब इस्तेमाल होती है। एक और फ्रेजल वर्ब है पेपर ओवर। इसका मतलब होता है किसी गंदी चीज़ को, अनप्लेजेंट चीज़ को जो आप दिखाना ना चाहें उसको छुपाना, है ना। जैसे आपकी कोई गलती है, आप उसको कवर अप कर रहे हो, कोई भी चीज़ जो आप दिखाना ना चाहो छुपाने के लिए अंग्रेजी में यूज़ होता है पेपर ओवर। तो दोनों अलग फ्रेजल वर्ब्स हैं, आज के क्विज में मैंने पूछी हैं। मीरियड मतलब भांति भांति की, नाना प्रकार की। गाइज का मतलब होता है भेस, है ना, बहरूपिये वाला भेस। इस पे एक एडिटोरियल करवाऊंगा आपको, आर्टिकल मैंने अलग किया हुआ है, आ, उसको पढ़ के आप काफ़ी पैसा सेव करेंगे। अगर आपके घर में आपके पापा मम्मी ने एल आई सी करवा रखी है गलती से, तो वो पैसा जो आप नष्ट कर रहे हैं दिन रात, है ना, साल दर साल एल आई सी करवा के, जिसमें आपको पैसा वापस मिलता है, वो सारी पॉलिसीज आपको नुकसान देती हैं। उस क्लास में आपको मैं सिखाऊंगा।
कह रहा है जी if in the council's wisdom helicopter services availed on a shared seat basis must attract only 5% GST, insurance policy sure deserve more benign taxation too. कह रहा है अगर काउंसिल की विजडम में इस पूरी जीएसटी काउंसिल की समझदारी के हिसाब से देखें तो हेलीकॉप्टर सर्विस जो अवेल की जाए, जो ली जाए शेयर्ड सीट बेसिस पे, कि एक हेलीकॉप्टर है, तू भी जा रहा है मैं भी जा रहा हूँ, दोनों किराए पे कर लेते हैं, 5 लाख मैं दूंगा 5 लाख आप देना, 10 लाख में आराम से सफ़र करेंगे। कह रहा है जी अगर इस अरेंजमेंट बेसिस पे हेलीकॉप्टर सर्विसेज पे सिर्फ 5% जीएसटी लगता है देश के धनी लोगों पे, कह रहा है अगर इनकी यही समझदारी है ना काउंसिल की, तो फिर इसी समझदारी के हिसाब से गरीब आदमी मिडिल क्लास की जो इंश्योरेंस पॉलिसी है वो डिज़र्व करती हैं और ज़्यादा बेनिफिशियल टैक्सेशन की पॉलिसी को, उस पर तो 5% से भी कम लगना चाहिए। बिनाइन का मतलब होता है बेनिफिशियल, हार्मलेस, कुछ ऐसा टैक्सेशन लगे जिससे ज़्यादा नुकसान ना हो, उसको बोलते हैं बिनाइन, सौम्य बोलते हैं हिंदी में। चलिए हेलीकॉप्टर सर्विसेज की वो है मस्ट अट्रैक्ट, पॉलिसीज़ की वो है डिजर्व, डिजर्व करना किसी चीज़ के लायक होना। चलिए रैपअप करें क्लास को, जल्दी से आ जाओ अपने क्विज पे। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है क्विज का, किस चीज़ ने पुश किया, मजबूर किया सेंटर को कि ये अपनी मैसेजिंग को जीएसटी के हाई कलेक्शन को लेकर के चेंज करे? ये जो ढोल नगाड़े बजाता है सेंटर कि देखो इतना खून चूस लिया आपका इस महीने, 1 लाख करोड़ हमने इकट्ठा कर लिया, तो ऐसी कौन सी चीज़ है जिससे सेंटर को लगा होगा कि ये ढोल नगाड़े बंद कर दें बजाने, उल्टा पड़ रहा है। चलो आराम से देखो, फर्स्ट क्वेश्चन है, अपना आंसर चूज करो, पढ़ लो इसको, वीडियो पॉज करके आंसर मैं आपको करवा देता हूँ। वीडियो को पॉज कर लेना, खुद से ट्राई दे लेना। इसका रीज़न बिल्कुल सिंपल है, इनको लगने लगा डर कि पब्लिक कहीं गुस्सा ना होने लगे कि हमारे पास तो कुछ है नहीं और आपने बिस्किट से लेके भुजिया तक हर चीज़ पे जीएसटी लगा रखा है, इंश्योरेंस प्रीमियम पे लगा रखा है। तो इनको कंसर्न लगने लगा, चिंता लगने लगी कि, कि पब्लिक से गुस्सा ना फूट पड़े हाई जीएसटी की लेवी को देख करके। तो इन्होंने जीएसटी का डेटा जो है पब्लिश करना ही बंद कर दिया हर महीने। चलो कह रहे जी कौन सी जैसी कारण है जिसकी वजह से जीएसटी काउंसिल ज़्यादा संभावित होगी कि वो रिकंसीडर करे टैक्स को इंश्योरेंस पे इस बार, बजाय पिछली बार के। पिछली बार जो करती थी सुनती थी पर है ना कोई एक्शन नहीं लेती थी, इस बार ऐसा क्यों लग रहा है कि ये एक्शन लेगी? वीडियो को पॉज करो, खुद से ट्राई दो, 5 सेकंड 10 सेकंड लगाओ। देखो जी और कुछ नहीं है ना, आम आदमी का सोचा जा रहा है ना कोई और चीज़ है, सिर्फ एक ही चीज़ सरकार को प्रेशर में ला रही है कि सरकार के अंदर के आदमी ही सरकार को कह रहे हैं कि हटाते क्यों नहीं। Influential government ministers including Nitin Gadkari have raised concerns, ये रीज़न है जिसकी वजह से लगता है कि काउंसिल इस बार दबाव में है। ठीक है, कोई प्रोटेस्ट प्रोटेस्ट कुछ नहीं हुआ अभी, अभी ऐसे ही दबाव में आ गए पहले ही अपने अंदर वालों से।
अब बीच में देखो क्वेश्चंस हैं वोकैब के। ये हिथर्टो शायद कल वाला रह गया, फिर से पूछ लिया आज मैंने, देख लेना इसको, वन वर्ड है हिथर्टो, या लिख देता हूँ मीनिंग, ठीक है। कोल्ड कंफर्ट का मीनिंग पूछा है। स्टेड फास्ट, ये वर्ड मैंने अच्छे से करवाया था आपको, स्टॉन्च करवाया था ना, स्टॉन्च, उसका सिनोनिम होता है स्टेड फास्ट। इसका एंटोनिम आपसे पूछा है मैंने, ठीक है, उसका उल्टा। यहाँ पे रोल नाम के वर्ड के साथ में बैक लगाओगे, ओवर लगाओगे या आउट लगाओगे, कौन सी फ्रेजल वर्ब का इस्तेमाल करोगे जिससे ये सेंटेंस सही हो जाए। बहुत ईजी है क्वेश्चन, एक बार पढ़ना है इसको, आप देखते ही आपको पता लग जाएगा कि लॉन्च की बात हो रही है, कैंसिल की बात हो रही है या कंटिन्यू करने की बात हो रही है। फिर सही फ्रेजल वर्ब को चूज कर लेना। वो वाला कंफर्ट जब आप डिसअपॉइंटमेंट के टाइम फील करते हैं, निराशा और हार में फील करते हैं, वो कंफर्ट को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? टाइड ओवर फ्रेजल वर्ब अच्छे से करवाई थी, तूफान, टाइड ओवर यानी खत्म हो जाना, इस फ्रेजल वर्ब का क्या मीनिंग है? लास्ट में तीन एरर्स मिलेंगी। आ, पहली एरर मिल सकती है इस वर्ड के आसपास और दूसरी मिल सकती है इस वर्ड की वजह से। ढूंढ लेना एरर्स को, फर्स्ट कमेंट से चेक करना, मेरे आंसर्स वहाँ रखे हुए हैं, आपके आंसर्स को मैच करोगे तो आउट ऑफ टेन कितने मार्क्स मिले ज़रूर से बताना। क्लास कैसी लगी आज की, पूरी समझ में आई, पूरी देखी तो लिख करके बता दिया करो सर पीडी पूरी देखी और सब इंटरेस्टिंग था, सब समझ में आया, पीडीआई आपका फीडबैक का तरीका है, ज़रूर से इसका इस्तेमाल करें। कल आपसे लेंगे मुलाकात, अंटिल then.